Hello friends, I know सब स्टोर्ड ग्रेन्स के पेस्ट से बहुत परेशान रहते हैं, स्पेशली जिनके बड़े गोडाउन्स होते हैं। So today the video highlights the major pest of stored grains. सबसे ज़्यादा जो पेस्ट अटैक करते हैं स्टोर्ड ग्रेन्स को, हम उन्हें डिस्कस करेंगे। तो फर्स्ट है rice weevil. ये हर टाइप के सीरियल और ग्रेन्स को अटैक करता है। इसका रेडिश ब्राउन कलर होता है और इसकी थोरैक्स की टिप लंबी पॉइंटेड होती है, जैसा कि आप स्क्रीन में देख सकते हैं। इसी वजह से लोकल लैंग्वेज में इसे सूंड वाली सुरसुरी भी कहा जाता है। ये अडल्ट और ग्रब दोनों स्टेजेस में अटैक करता है और ग्रेन्स में होल्स मतलब छेद कर देता है। इसका डैमेज आप देख सकते हैं, ये होल्स, और इसके बाद ग्रेन्स कंज्यूम करने लायक नहीं रहते। सेकेंड is khapra beetle. ये मेजर पेस्ट है वीट का, बट ये ज्वार, मेज और बाजरा को भी हार्म कर सकता है। और क्योंकि इनकी स्किन शेडिंग होती है, इसलिए इनका प्रेजेंस नोटिस किया जा सकता है। ये क्रैक्स या पुराने पैकेजिंग मटेरियल में पहले से भी हो सकता है, इसलिए रेगुलर चेकिंग करने के बाद ही ग्रेन्स को स्टोर करें। जैसे ये कार्डबोर्ड बॉक्स में रहते हैं, लार्वल स्टेज में ये गोल्डन ब्राउन कलर का होता है और अडल्ट में ब्राउन से डार्क ब्राउन। इसकी बॉडी पे छोटे हेयर्स भी होते हैं, जैसे ये देख सकते हैं। It attacks the embryo of seed, और सीड को इसी वजह से सोइंग पर्पस के लिए हम यूज़ नहीं कर सकते, क्योंकि उसकी वायबिलिटी और जर्मिनेशन परसेंट कम हो जाता है। थर्ड is pulse beetle. जैसा कि इसका नाम है, ये मोस्टली पल्सेस पे अटैक करता है। ये ग्रब स्टेजेस में हार्मफुल होता है और क्रीमी वाइट फ्लेशी कर्व सा होता है इसका स्ट्रक्चर, और इसके स्मॉल ब्लैक माउथ पार्ट्स होते हैं। ये ग्रेन कर्नल को डिस्ट्रॉय कर देता है और उसमें कैविटी बना देता है, जिसकी वजह से उसका कंजप्शन वैल्यू और सेल वैल्यू कम हो जाती है। Fourth is rice moth. Major pest of rice, लेकिन ज्वार, मेज, ग्राम एक्सेट्रा में भी ये लग सकता है। ये डल ब्राउन कलर का होता है विद ट्रांसलूसेंट विंग्स। इसका लार्वा एक्चुअल डैमेज करता है, जो फुल येलोइश कलर का होता है या क्रीमिश कलर का। ये वेबिंग कर देता है वाइट सिल्क लाइक स्ट्रक्चर से, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हो। इसकी वजह से अनप्लेजेंट यानी बहुत गंदी स्मेल आती है और ग्रेन कंज्यूम करने लायक नहीं रहता। Fifth is lesser grain borer. इसको लोकल लैंग्वेज में घुन भी कहते हैं। ये सबसे ज़्यादा हार्मफुल पेस्ट में से एक कहा जाता है और लगभग सभी ग्रेन्स और पल्सेस में अटैक करता है। ये ब्राउन कलर के होते हैं और अडल्ट स्टेजेस में ये उड़ भी सकते हैं। ये ग्रेन का स्टार्ची मटेरियल खा देते हैं और उनमें होल्स बना देते हैं या उसे पाउडर फॉर्म में रिड्यूस कर देते हैं। और क्योंकि छोटे ग्रब्स ग्रेन को पियर्स नहीं कर पाते या मतलब उसमें छेद नहीं कर पाते, इसलिए वो उसे वेस्ट फ्लोर जो होता है वो खाते हैं। इस वजह से ये कम्प्लीटली ग्रेन्स को डिस्ट्रॉय कर देते हैं।
Sixth is rust red flour beetle. ये डैमेज और ब्रोकन ग्रेन्स को खाता है, इसलिए इसे सेकेंडरी फीडर भी कहा जाता है। रेडिश ब्राउन कलर का दिखता है ये, और सबसे ज़्यादा नुकसान ये किसी भी आटे या फिर जो पाउडर फॉर्म का प्रोडक्ट होता है उसमें करता है। इसी वजह से इसे जो आटा होता है उससे बहुत गंदी स्मेल आती है और वो खाने लायक नहीं बचता। Seventh is Engomis grain moth. ये स्मॉल साइज के येलोइश टू क्रीमिश कलर के होते हैं। जो ग्रब होता है इसका वो एक्चुअल डैमेज कॉज करता है। इनमें जो फीमेल होती है वो फील्ड में ही एग ले कर देती है ईयर हेड्स में, जिसकी वजह से लार्वा जो होता है वो ग्रेन में एंटर कर देता है और हार्वेस्टिंग के बाद भी इंसेक्ट स्टोर में पहुंच जाता है। ये इंसेक्ट जब तक अडल्टहुड में नहीं पहुंचता तब तक सीड से बाहर नहीं आता और ये गोडाउन में हमेशा देखे जा सकते हैं। तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट या मेजर पेस्ट। अब इनके कंट्रोल के बारे में जान लेते हैं। कंट्रोल में दो बेसिक प्रिंसिपल होते हैं। पहला, स्टोर करने के टाइम पे ग्रेन्स में पेस्ट नहीं होने चाहिए, ग्रेन्स बिल्कुल साफ होने चाहिए। और दूसरा, ग्रेन्स ऐसी जगह पे स्टोर होने चाहिए जो साफ हो, जहां इन्फेक्शन होने के चांसेस बहुत कम हो। First is prevention of stored grains. पहला, सीड ट्रीटमेंट। हमेशा सोइंग से पहले सीड ट्रीटमेंट किया करें, इससे सीड में पहले से कोई डिजीज पेस्ट रहने के चांसेस रिड्यूस हो जाते हैं। सेकंड, स्टोर करने से पहले सीड का मॉइस्चर कंटेंट ज़रूर चेक करें, क्योंकि ज़्यादा मॉइस्चर ज़्यादा बीमारियों को दावत देगा और पेस्ट लगने के चांसेस भी ज़्यादा होंगे। Third, protective measures. Protective measures में सेफ हाइजीनिक मेथड्स आ जाते हैं, जैसे स्टोर करने से पहले हमेशा गोडाउन की सफाई अच्छे से करें, उसमें डिसइंफेक्शन करें, जैसे मेलाथियन का स्प्रे करवा सकते हैं। दूसरा, गोडाउन के क्रैक्स, दरारें सब में सीमेंट या प्लास्टरिंग कर दें। थर्ड, जिन भी गनी बैग्स या बोरी जिसमें ग्रेन स्टोर होने वाले हैं उसे हमेशा साफ करें, वो हमेशा नया होना चाहिए। फोर्थ, स्टोर करने से पहले हीट ट्रीटमेंट भी कर सकते हैं, क्योंकि पेस्ट ज़्यादा टेम्परेचर पे सर्वाइव नहीं कर पाता। नेक्स्ट, ग्रेन्स को स्टोर करने के लिए रेफ्रिजरेटर यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि पेस्ट का मल्टीप्लिकेशन कम टेम्परेचर पे नहीं हो पाता, तो अगर कोई पेस्ट पहले से भी है तो वो आगे मल्टीप्लाई नहीं हो पाएगा। Next is chemical treatment. Godown floors या वॉल्स या गनी बैग सभी मटेरियल का डिसइंफेक्शन कर सकते हैं मेलाथियन के स्प्रे से। डाइक्लोरोवॉस, डीडीवीपी जैसे केमिकल का भी यूज़ कर सकते हैं। कैम्फर या नैप्थलीन को ग्रेन्स में मिक्स करके पेस्ट लगने के चांसेस कम किए जा सकते हैं। So that was it. I hope you like the video. For more videos like this, like and subscribe Agri Buddy. Thank you.